हे गाइस, मैं हूँ सीमा और DAAWAT चैनल पर आप सभी लोगों का मैं बहुत बहुत दिल से स्वागत करती हूँ। तो बहुत दिनों के बाद आज हमारे चैनल पर मैं केक की बहुत ही ज़्यादा क्यूट सी रेसिपी लेकर आई हूँ। आप लोग अगर आप किसी बच्चे के लिए ये केक बनाने जा रहे हैं, किसी बच्चे का बर्थडे है घर में, तो ये केक ज़रूर बनाइए, बच्चे बहुत ज़्यादा खुश होंगे। इतनी प्यारी और खूबसूरत सी ये डिज़ाइन है। चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले ये केक बनाने के लिए आपको गूगल पर या किसी भी बुक में या कहीं पर भी आपको इस तरह का जो टाइगर का फेस है क्यूट सा, इसे आपको केक के ऊपर इस तरह से ड्रॉ करना है। डार्क कंपाउंड चॉकलेट से आपको क्या करना है, डार्क कंपाउंड चॉकलेट थोड़ा सा मेल्ट करना है और उसे पाइपिंग बैग में भरकर आप जैसे मेहंदी का कोन बनाते हैं सेम उसी तरह से आपको ये टाइगर का जो ब्लैक प्रिंट यहाँ पर दिखाई दे रहा है उसे आपको ड्रॉ करना है। सबसे पहले तो आप लोग क्या करेंगे, जो टूथपिक होती है ना उसी की मदद से आप लोग पहले केक के ऊपर मार्क्स या निशान बनाइए, फिर उसे आप लोग चॉकलेट की मदद से वो डिज़ाइन बना सकते हैं और बाद में जो भी खाली जगह बचती है केक के ऊपर वहाँ पर हम लोग व्हिपिंग क्रीम से डेकोरेशन करेंगे। तो यहाँ पर व्हिपिंग क्रीम हमने दो कलर्स में डिवाइड कर दी है, एक तो वाइट प्लेन रखी है और एक है येलो कलर। तो जो भी नीचे का माउथ का एरिया है वहाँ पर हम लोग वाइट कलर से डेकोरेशन करेंगे और ऊपर का जो एरिया है वहाँ पर हम लोग येलो कलर से ये इस तरह से डेकोरेशन करेंगे। डेकोरेशन करने के लिए सबसे छोटा वाला जो स्टार नोज़ल होता है उसी का यूज़ आपको करना है, तभी ये जो हम लोग यहाँ पर आज पूरा केक यहाँ पर क्रीम से भर रहे हैं वो खूबसूरत लगेगा, क्योंकि बड़ा सा नोज़ल लेके जो डिज़ाइन है अंदर की वो छिप जाती है, तो आपको एकदम छोटा सा स्टार नोज़ल यहाँ पर यूज़ करना है गाइज़। और जो साइड्स है उसी पर भी हम लोग उसी तरह से डिज़ाइन दे देंगे। छोटे छोटे स्टार्स हमें येलो कलर से बनाने हैं और साइड्स में वाइट कलर से भी। ये केक दिखने में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगता है और ख़ास करके बच्चों को ये इस तरह के कार्टून वाले फेसेस या कार्टून केक बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं। तो घर में अगर किसी का भी बच्चे का बर्थडे है तो आप लोग इस तरह का केक ज़रूर बना सकते हैं, उन्हें ये केक बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो साइड में जो भी जगह बचती है वहाँ पर हम लोग इस तरह से क्रीम से डेकोरेशन कर रहे हैं, देख सकते हैं आप लोग यहाँ पर। और हाँ गाइस, पहले हमने यहाँ पर देखा है कि चॉकलेट मेल्ट करके किस तरह से आपको पहली वाली जो टाइगर के फेस है, जैसे कि माउथ हुआ या आँखें हैं वो बनानी है, आइज़ वगैरह, तो उसे बनाने के लिए आपको क्या करना है, चॉकलेट को हल्का सा गर्म पानी के स्टीम के ऊपर थोड़ा सा मेल्ट कर लेना है। डार्क कंपाउंड चॉकलेट को किस तरह से मेल्ट किया जाता है एकदम परफेक्ट तरीके से, ताकि उसमें कोई भी लम्स वगैरह ना हो, वो वीडियो अगर आप देखना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे दी है, वहाँ पर जाकर आप लोग देख सकते हैं। तो ये जो टाइगर है गाइज, इसके छोटे छोटे क्यूट से ईयर्स या कान बनाने के लिए हमने यहाँ पर थ्री मारी बिस्किट्स लिए हैं, वो हम इस तरह से कान की शेप के ऊपर लगा देंगे। चाहे तो आप केक भी छोटा सा कट करके यहाँ पर लगा सकते हैं। आज मैंने यहाँ पर ये बिस्किट्स यूज़ किए हैं, तीन आपको थोड़े से बड़े साइज़ में बिस्किट्स लेने हैं और वो एक के ऊपर एक रख कर आप थोड़ी सी बीच में क्रीम भी लगा सकते हैं स्टिक होने के लिए। और बस आपको बीच में थोड़ा सा उसी नोज़ल से वाइट क्रीम से इस तरह से डेकोरेशन करना है और साइड्स में आपको थोड़ा सा येलो कलर से भी ये बॉर्डर बना देनी है ताकि ये क्यूट से कान हमारे टाइगर के यहाँ पर तैयार हो जाए।
तो जैसे कि मैंने कहा, यहाँ पर आप लोग केक भी यूज़ कर सकते हैं। तो कौन सा केक आपको यहाँ पर यूज़ करना है? जो कप केक मिलते हैं ना गाइज, मफिन्स वगैरह, कप केक छोटी छोटी बेकरीज में, वो भी आप लोग यहाँ पर दो छोटी छोटी साइज़ वाले यूज़ कर सकते हैं। उसी से भी आप लोग ये टाइगर के कान बना सकते हैं। लेकिन बिस्किट घर में ईजिली अवेलेबल होते हैं, तो मैंने आज यहाँ पर बिस्किट का ही यूज़ किया है। देख सकते हैं दूसरा भी जो कान है टाइगर का, वो हमने यहाँ पर तैयार कर लिया है और दिखने में ये बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है, एकदम क्यूट। और आज हमने एक किलो का केक बनाया है। एक किलो के केक के लिए हमने यहाँ पर 380 ग्राम प्रीमिक्स लिया था और उसमें दो से तीन टेबलस्पून ऑयल ऐड करके ये स्पॉन्ज बनाकर 350 ml से 400 ml तक आप लोग यहाँ पर व्हिपिंग क्रीम यूज़ करके इस केक को आराम से डेकोरेट कर सकते हैं। एक किलो का ये केक बन जाता है और देख सकते हैं यहाँ पर कितना ज़्यादा ये खूबसूरत लग रहा है। तो वीडियो अगर हमेशा की तरह पसंद आया है, अच्छा लगा है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलिएगा। चलिए गाइस, मिलते हैं इसी तरह की एक नई सी वीडियो के साथ या नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thanks for watching, take care.